मिडिल ईस्ट में अमेरिकी aircraft carrier को ईरान समर्थित ग्रुप द्वारा ड्रोन हमलों में निशाना बनाया जा रहा है। हालाँकि अब तक अमेरिका इन हमलों को नाकाम करने में कामयाब रहा है, लेकिन इस बात की चिंता बढ़ गई है कि एक बड़ा हमला अमेरिका को इजरायल हमास युद्ध में खींच सकता है। ठीक वैसे ही जैसे जापान के पर्ल हार्बर पर किए गए हमले के बाद अमेरिका को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल होना पड़ा था। पेंटागन के प्रवक्ता ब्रिगेडियर जनरल पैट्रिक राइडर ने 19 अक्टूबर को कहा कि पश्चिमी एशिया में तैनात नौसेना विध्वंसक यूएस कार्नी को उत्तरी लाल सागर में ड्रोन और मिसाइलों द्वारा निशाना बनाया गया है। पिछले सप्ताह में मध्य पूर्व के अन्य हिस्सों इराक और सीरिया में तैनात अमेरिकी सैनिकों पर हमले हुए हैं। इराक में लगभग पच्चीस हजार अमेरिकी सैनिक हैं। एन अल असद एयरबेस को 19 अक्टूबर शाम को ड्रोन और मिसाइलों द्वारा निशाना बनाया गया। कथित तौर पर बेस के अंदर कई विस्फोट सुने गए थे। यह एयरबेस पश्चिमी इराक में अमेरिकी और अन्य अंतर्राष्ट्रीय बलों की मेजबानी करता है। एक दिन पहले बुधवार को इराक में अमेरिकी सेना को दो अलग-अलग ड्रोन हमलों में निशाना बनाया गया। इनमें से एक हमले में कम संख्या में सैनिकों को मामूली चोटें आईं। हालाँकि अमेरिकी सेना ड्रोन को रोकने में कामयाब रही। उसी समय सीरिया और अमेरिकी सेना पर एक ड्रोन हमला हुआ, जिसमें सैनिकों को मामूली चोटें आईं। न्यूयॉर्क सिक्योरिटी काउंसिलिंग में मंगलवार को न्यूयॉर्क में मिडिल ईस्ट पर त्रैमासिक खुली बहस के दौरान अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने ईरान को चेतावनी भी दी थी। ब्लिंकन ने कहा था, संयुक्त राज्य अमेरिका ईरान के साथ संघर्ष नहीं चाहता है। हम नहीं चाहते कि यह युद्ध बढ़े, लेकिन अगर ईरान या उसके प्रतिनिधि कहीं भी अमेरिकी कर्मियों पर हमला करते हैं तो कोई गलतफहमी में ना रहे। हम अपने लोगों की रक्षा करेंगे, हम अपनी सुरक्षा की रक्षा करेंगे तेजी से और निर्णायक रूप से। तो दोस्तों, देखना होगा कि क्या अमेरिका भी इस युद्ध में आने वाले टाइम में शामिल होगा। ऐसी ही खबरें देखने के लिए जुड़े रहिए DK News से।